नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और आज जो विषय मैंने लिया है वो यूक्रेन और रशिया के जो बीच में एक टेंशन का माहौल है, एक वहाँ पे स्थिति गंभीर है, उसके बारे में हम बात करेंगे आज और इसको देखेंगे कि इसके पीछे क्या कारण रहे हैं, वहाँ पे क्या चल रहा है, इसमें भी बात करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि भारत पे इसका जो क्या इम्पैक्ट आने वाला है और भारत कैसे इसमें निगोशिएट कर सकता है, जो सिचुएशन है इसमें वो कैसे आगे बढ़ सकता है। और आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा इतिहास का एक समराइज्ड वर्जन आपके सामने रखता हूँ। वो ये बात है कि यूक्रेन जो था वो सोवियत यूनियन का हिस्सा हुआ करता था, जो पहले पूर्व जो रशिया था विश्व युद्ध के बाद, और यूक्रेन भी उसी में सम्मिलित था। बाद में 1991 यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत यूनियन टूटा, वो डिसॉल्व हुआ और इसके कारण बहुत सारे नए देश बने थे और यूक्रेन भी उसी समय आज़ाद हुआ था। लेकिन बात ऐसी थी कि यूक्रेन के जो लीडरशिप थी और बाकी जो भी देश थे उनकी लीडरशिप भी सोवियत एरा के जो लोग थे वही थे और इस कारण जो था रशिया के साथ उनका जो एक रिश्ता रहा था वो कोई खास खटाई वाला नहीं था, जैसे हम भारत पाकिस्तान में देखते हैं या साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया में देखते हैं, उस तरह का कोई मतभेद दोनों के बीच में नहीं रहा था बॉर्डर को लेके, सीमा रेखा को लेके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रशियन यूक्रेनियन फ्रेंडशिप ट्रीटी ये उस समय उन्नीस सौ संतानवे में ये साइन हुई थी 1997 में, जिसमें आप देख सकते हैं कि रशिया और यूक्रेन की जो एक का जो रिश्ता था वो कोई हॉस्टैलिटी वाला नहीं था, दोनों आपस में उनके कोई ज़्यादा मतभेद नहीं थे और इस कारण ये उन्होंने ये ट्रीटी साइन की थी, जिसमें जो मेन फोकस था वो बॉर्डर को ही लेके था। सीमा रेखा के लिए दोनों आ, मतलब समझौता उनका हो चुका था कि ये हमारी सीमा रेखा है और कोई एक दूसरे के सीमा रेखा के अंदर की जो टेरिटरी है उसको क्लेम नहीं कर सकता, तो ये मतभेद कोई ऐसा था नहीं। लेकिन बाद में उन्नीस सौ दो हज़ार अठारह में जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट थे उन्होंने फिर इस ट्रीटी को एक तरह से एक्सटेंड नहीं किया और कहें तो बर्खास्त ही कर दिया, ये ट्रीटी को स्क्रैप कर दिया था। उसका कारण ये था कि 2014 में क्रीमिया जो रीजन है, ये क्रीमिया रीजन को रशिया ने, पुतिन ने रशिया में मिला लिया था, एनेक्स कर लिया था।
अब ये क्रीमिया रीजन क्या है, ये हम यहाँ पे देखते हैं गूगल अर्थ में। तो ये यूक्रेन है और ये रशिया है और इन दोनों के बीच का ये बॉर्डर है, लेकिन जो क्रीमिया है वो ये है। तो ये क्रीमिया रीजन जो है इसको यूक्रेन से रशिया ने 2014 में अपने में मिला लिया था और इसमें ज़्यादा कुछ रिवोल्ट, ज़्यादा कुछ विरोध रशिया को देखने को मिला नहीं। साथ में रशिया यहाँ पे सैन्य शक्ति के जोड़ पे इसको अपने में नहीं मिला है, क्योंकि बात ऐसी थी कि यहाँ पे जो लोग रहते थे उनका इंक्लिनेशन, उनका झुकाव जो था वो रशिया की तरफ था। वो अपने आप को रशियन नागरिक मानते थे और उनका पासपोर्ट भले ही ऑफिशियली यूक्रेन का हो, नेशनलिटी ऑफिशियली यूक्रेन की हो, लेकिन वो रशिया के तरफ उनका जो झुकाव था वो था। इसीलिए यहाँ पे कोई ख़ास मतलब रशिया को रिवोल्ट देखने को नहीं मिली थी। और इसी के साथ ही ये एक क्रीमिया का रीजन हो गया। साथ में ये जो आप यहाँ से मैं अगर बॉर्डर करूँ, आप इस पे ध्यान दें कि ये जो बॉर्डर यहाँ से लेके यहाँ तक, ये बॉर्डर को इसके इस, इस तरफ के रीजन को डॉनबास कहा जाता है। डॉनबास में भी रशिया के जो समर्थक है वो काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं और इसीलिए ये यहाँ पे गृह युद्ध की स्थिति बनी हुई है। वहाँ गृह युद्ध चल भी रहा है। यूक्रेन के जो फोर्सेस है और रशियन समर्थित मिलिशिया जो है वो उनके बीच में, तो ये भी बहुत ही एक अनस्टेबल रीजन हो चुका है यूक्रेन में। तो ये दोनों क्यों इम्पोर्टेंट है और रशिया इसमें इंटरफेरेंस क्यों कर रहा है? तो बात ऐसी है कि ये ब्लैक सी को लेके, ये ब्लैक सी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मिलिट्री स्ट्रैटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें बस यूक्रेन और रशिया की ये लोकल इशू नहीं रहा, इसमें बहुत सारे देश आ चुके। नाटो के जो देश हैं जिसको अमेरिका लीड करता है, अमेरिका के नेतृत्व में जो नाटो के देश हैं, उन्होंने भी रशिया पे मतलब एक तरह से जोड़ प्रेशर देने की कोशिश करना करनी शुरू कर दी है कि यूक्रेन का जो इशू है उसको रिजॉल्व करें। तो इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो देश हैं वो है यूके, इसमें अमेरिका के साथ खड़ा है, फ्रांस है, जर्मनी है, पोलैंड है, लिथुआनिया है, एस्टोनिया है और एक ये सारी जो देशें हैं, ये इधर वाले जो देश हैं उनका ये लातविया है, इनका रशिया के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट है। अब पोलैंड को आप देखें तो आपको नहीं लगेगा कि रशिया के साथ इनका डायरेक्ट बॉर्डर है, लेकिन ये जो रीजन है इसमें आप देख सकते हैं कि किसी देश का नाम नहीं लिखा हुआ, ये रशिया का रीजन है। तो इसीलिए पोलैंड के साथ भी उनका डायरेक्ट ये है, लिथुआनिया के साथ भी है। बेलारूस जो है वो रशियन समर्थित है। तो इसीलिए यहाँ पे ये सारा बॉर्डर आजकल बहुत ज़्यादा सैन्य गतिविधियों का सामना कर रहा है। उस वहाँ पे सैन्य गतिविधियाँ बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो इसमें आप ये अब ऐसा क्या है? तो ये असल में एक मेंटालिटी है, कोल्ड वॉर मेंटालिटी जिसको कहते हैं, जो अमेरिका पहले से चला आ रहा है वहाँ पे और वो उसको फिर से रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। कोल्ड वॉर कोल्ड वॉर या शीत युद्ध जिसको कहते हैं, उसमें सोवियत संघ और संयुक्त राष्ट्र के बीच में जो था एक बहुत ही बड़ा एक मतभेद चला था। वहाँ पे कोई मतलब डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुई थी, लेकिन दोनों तरफ़ से प्रॉक्सीज वॉर हुए थे, बहुत सारे जो असैसिनेशन हुए थे, जो कोवर्ट ऑपरेशंस थे उस तरह के, और मिलिट्री पोस्चरिंग भी काफ़ी ज़्यादा हुई थी। बहुत ज़्यादा टेंशन उस समय हो, हुआ करती थी और ऐसा लगता था कि विश्व युद्ध तीन होने वाला है। तो वही उसी को फिर से शुरू कर दिया। यहाँ पे रूस का अगर कहें तो रूस यहाँ पे मतलब अब कमज़ोर है, उस तरह सोवियत यूनियन की तरह इतना पावरफुल नहीं रहा, उतनी उतना उनके पास पैसा भी नहीं है अब। और लेकिन तब भी जो अमेरिका या उनके साथ जो खड़े हैं उनकी जो मेंटालिटी है वो ऐसी क्यों है? इसका कारण ये है कि एक आप अगर समझे तो ये मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है। मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स का जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो पावर किसी भी देश में जो रूलिंग क्लास है उनका जो स्टैब्लिश उसको इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, जिसमें गवर्नमेंट जो होती है उनका तो टर्म रहता है, वो टर्म के बाद वो निकल जाती है, वो फिर चुनाव लड़ती हैं, वो फिर आती हैं इस तरह से। लेकिन जो ब्यूरोक्रेसी है या जो पॉलिसी मेकिंग है और इस तरह के जो भी और चीज़ें हैं उनको इस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है। और वो उनको तो इलेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसमें कैरियर डिप्लोमेट्स रहते हैं, कैरियर ब्यूरोक्रेट्स रहते हैं, मिलिट्री लीडर्स रहते हैं, वो उनको एस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है। साथ में जो कोऑपरे कॉरपोरेटिव कॉरपोरेशंस होते हैं, जो डिफेंस कॉरपोरेशंस होते हैं, उनका भी इसमें बहुत बड़ा एक एक पार्टिसिपेशन होता है, उन, उनको कहा जाता है मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स। तो इन दोनों की साठगांठ में जो होता है कि एक अलग अलग तरीके से वो चाहते हैं कि युद्ध की स्थिति बनाए या युद्ध भी अगर हो तो हो, क्योंकि उनको मार्केट चाहिए होता है। अपने जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं, जो डिफेंस कॉरपोरेशंस होते हैं, उनको अपने प्रोडक्ट्स बेचने होते हैं और गवर्नमेंट को लॉबी करनी होती है। तो उसके बाद यही जो एस्टेब्लिशमेंट है वहाँ पे वो काम करती है। तो बिना युद्ध के उनके सामान बिकेंगे नहीं, जो उनके फाइटर जेट्स हैं, उनके टैंक्स हैं, उनके जितने भी मिसाइल्स हैं, इस तरह की चीज़ें वो बिकेंगी नहीं। तो इसीलिए अब आप देख सकते हैं कि यूक्रेन के कारण फिर वो जो एम आई एम आई सी कहते हैं, मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स, उनकी फिर से मार्केट वैल्यू बढ़ चुकी है और बहुत सारे जो वेपन्स हैं वो इसी इलाके में आ रहे हैं। एस्टोनिया, लिथुआनिया, पोलैंड, उसके बाद लातविया, उसके बाद यूक्रेन, इस तरफ जो है बहुत सारे जो वेपन्स है वो आ रही हैं।
अब ये पहली बार नहीं है, ये ऐसा बहुत बार हो चुका है। आपने इराक में भी देखा, आपने अफ़गानिस्तान में भी देखा, आपने सीरिया में देखा, आपने लीबिया में देखा, आपने यमन में देख रहे हैं, वियतनाम में देखा है। तो ये सारे जो वॉर्स होते हैं ये इम्पोज्ड वॉर होते हैं, ऐसा कोई यहाँ पे जस्टिफिकेशन होता नहीं है कि आप वहाँ पे वॉर करें। अफ़गानिस्तान में भी अगर कहा जाए कि जो 2001 नाइन इलेवन के बाद हुआ था तो वो जस्टिफाइड था, लेकिन ऐसी बात नहीं है, क्योंकि जस्टिफिकेशन आप उतने ही तक दे सकते हैं जब तक आपने एक वो रिवेंज ले लिया हो या फिर जो भी वो जो भी इसके पीछे लोग थे जिन्होंने नाइन इलेवन किया उनको ख़त्म कर दिया हो, उनको पनिश कर दिया हो, उसके बाद तो वो वॉर ख़त्म हो जाती। लेकिन अमेरिका फिर भी 20 साल अफ़गानिस्तान में रहा, जबकि ओसामा बिन लादेन और तालिबान, अलकायदा सब ख़त्म हो चुके थे। तो 20 साल रहने का कारण क्या था? तो वही मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स वाली बात रही अभी। और फिर इराक में भी Gulf Storm one, Gulf Storm two हुआ था। इसी तरह अभी यूक्रेन और इसका चल रहा है। अब अगर मैं आपको दिखाऊं कि यहाँ पे लोग समझते हैं कि रशिया और यूक्रेन के बीच में ऐसे ही हॉस्टिलिटी है जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में, तो वो कारण नहीं है, क्योंकि अगर आप देखें कि यहाँ पे एग्रेसर कौन है, पहले तो मैंने आपको फ्रेंडशिप ट्रीटी उन लोगों की दिखाई थी। अब देखें ये यहाँ पे आपका एक नक्शा है जिसमें यह दिखाया गया है कि नाटो मेंबर्स जो हैं वो इस कलर में हैं। तो जितने भी इस कलर में देश हैं वो नाटो मेंबर्स है। ये टर्की है, ये जर्मनी है, फ्रांस है, यूके है, स्पेन, पोर्तुगल, इटली, एस्टोनिया भी है यहाँ पे, उसके बाद लातविया है, उसके बाद लिथुआनिया है, पोलैंड है, ये सारे देश। यूक्रेन नहीं है क्योंकि ये जो क्रीमिया रीजन है ये ऑक्यूपाइड हो चुका है, तो इसीलिए यूक्रेन को ये अपने में शामिल नहीं कर रहे अभी। तो ये जो सर्कल है ये ये दिखाता है कि यूएस के ट्रुप, नाटो का अलग ट्रुप है और यूएस के अपने जो ट्रुप हैं वो कितने हैं। तो जर्मनी में आप देख लें कि सबसे ज़्यादा है और इटली में उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है, क्योंकि ये जो दोनों देश थे वो विश्व युद्ध के दौरान एक्सिस पावर कहलाती थी, तो ये यूएस के अपोजिट में थी, इसीलिए यहाँ पे उन्होंने बेस बनाया था जो अभी भी चालू है। उसके बाद बाकी और सब जगह पे तो देख सकते हैं कि आप रशिया को उन्होंने एक तरह से उनके सारे बॉर्डर पे देख लिए, घेर रखा है, लेकिन बस एक यूक्रेन जो था उस बॉर्डर पे, और ये बेलारूस है तो इस बॉर्डर पे कोई खास वहाँ पे नहीं है, तो इसीलिए यूक्रेन को अब नाटो अपने साथ मिलाना चाहता है ताकि ये बॉर्डर भी कवर हो सके। एक मेंटालिटी है, एक बुगी मैन कहते हैं जो रशिया को बुगी मैन की तरह दिखाया जाता है कि वो यूरोप पे अटैक कर देगा या ये अमेरिका पे अटैक कर देगा। अब अमेरिका के बेसिस देखें, पूरे वर्ल्ड में अमेरिका के बेसेस जो रेड हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट बेसेस हैं, क्योंकि वहाँ पे आर्म ज़्यादा है या मिलिट्री पर्सनल ज़्यादा है, इवन कि न्यूक्लियर हथियार भी वहाँ पे रहते हैं।
जैसे जापान का जो नेवल बेस है वहाँ पे अमेरिका ने न्यूक्लियर हथियार रखे हैं, ऑस्ट्रेलिया में रखे हैं, टर्की में रखे हैं और अमेरिका तो खुद है ही। तो इन सारे जगहों पे उन्होंने मिलिट्री बेस रखे हैं। अब यहाँ पे मैंने जैसे तभी नाटो का दिखाया तो रशिया एक तरफ से वेस्ट बॉर्डर पे यानी यूरोपियन बॉर्डर पे वहाँ पे घेरा रखा है उनको, इधर से भी ईस्ट में भी साउथ कोरिया और जापान में नेवल बेसेस हैं। उसके साथ ही पूरे दुनिया में उनके कई और बेसेस, छोटे बड़े बेसेस आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो एग्रेसर यहाँ पे मैं फिर से कहूँगा कि आपको कौन दिखता है। अब अगर कंपेयर करें रशियन बेसेस की तो पूरे जो वर्ल्ड में अगर कहें तो बस ये कुछ हैं। बेलारूस जैसे बताया था, माल्डोव माल्डोवा है, उसके बाद ये सारी जो बेसें हैं एक लीगेसी बेस अगर इसको कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये सारी जो कंट्रीज़ थी, ये सारे जो देश थे वो पहले सोवियत यूनियन का हिस्सा थे। अभी के समय जो दो नए बेस रशिया ने बनाए हैं वो एक सीरिया में बनाया है उन्होंने और एक जबूती कहते हैं यहाँ पे जो देश है वो। अब पूरे अगर विश्व में अगर हम देखें तो देख सकते हैं कि विश्व में कहीं भी और कोई रशियन बेस नहीं है। एक समय हुआ करता था कि यहाँ पे क्यूबा है, वहाँ पे रशिया की सोवियत यूनियन की एक मिलिट्री बेस हुआ करती थी, लेकिन वो भी अब ख़त्म हो चुकी है शीत युद्ध के दौरान। अब देखें यहाँ पे कोई ये नहीं है। तो अब बात चल रही है लेकिन वेनेजुएला क्यूबा में फिर से बेस बनाने की, लेकिन वो बात अभी डिस्कशन में ही है। तो आप देख सकते हैं कि ये एग्रेशन किस तरफ से ज़्यादा हो रहा है। अब जैसे मैंने बताया कि यूक्रेन को वो आपस में मिलाना चाहते हैं, उसका कारण क्या है और कैसे मिला रहे हैं, तो ये कलर रेवोल्यूशन कहा जाता है इसको। तो बहुत सारे देशों में आप देख सकते हैं कि कलर रेवोल्यूशन आपको दिख रहा है कलर कितने तरह तरह के हैं। तो एक ऑर्गेनिक रेवोल्यूशन जो होता है, एक ऑर्गेनिक प्रोटेस्ट कहें तो जो लोकल लेवल पे होता है, क्योंकि वहाँ के जनता अगर करप्शन के खिलाफ कुछ बोल रही है, प्रोटेस्ट कर रही है, या फिर भूख भूख के खिलाफ या इन्फ्लेशन के खिलाफ या इस तरह की जो पेट्रोल के प्राइसेस अगर ज़्यादा हैं तो उनके खिलाफ किसी और चीज़ के लिए अगर प्रोटेस्ट करे अपने राइट्स के लिए, तो उसमें फिर धीरे धीरे जो बाहर के देश हैं वो अपना भी पैसा, अपना इन्फ्लुएंस उसमें देना चालू कर देते हैं और वो जो प्रोटेस्ट होते हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि वहाँ की सर, ऐसा होता है कि सरकार वहाँ झुक जाती है या फिर उनका तख्ता पलट हो जाता है और ऐसे भी देखने में आया है कि वो देश भी टूट जाता है। तो इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये युगोस्लाविया है। ये देश कभी हुआ करता था यूरोप में, अब इसका एग्जिस्टेंस वहाँ नहीं रहा। इसी तरह जो यूक्रेन में है उसको कहा जाता है ऑरेंज रेवोल्यूशन। तो यूक्रेन में भी इसी तरह के प्रोटेस्ट चले थे जिसको बहुत हवा दी गई, बहुत पॉलिटिकल पार्टीज़ और ये सब ये सब जो हैं वेस्ट के सिंपैथाइजर्स जो थे उन्होंने इसको हवा दिया और फिर वहाँ पे जो गवर्नमेंट वहाँ इस्टेब्लिशमेंट थी उसको हटा के अब वहाँ पे एक पार्लियामेंट्री जो वो सिस्टम है वो लाने की कोशिश की गई। पार्लियामेंट्री सिस्टम आपका जो ब्रिटिश या इस लेवल का है उसको, तो वो फिर एक तरह से वेस्टर्न इन्फ्लुएंस दिखाता है, वेस्टर्न झुकाव वहाँ पे ज़्यादा हो जाता है। तो इसी तरह से यूक्रेन में भी ये हुआ। अब यूक्रेन की अभी की जो पॉलिटिकल जो वहाँ पे रूलिंग क्लास है वो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस्ड है, भले वहाँ के जो लोकल्स हैं वो उतना ज़्यादा ना हो, क्योंकि मैंने आपको डोनबास का दिखाया था जहाँ पे पब्लिक अभी भी रशियन सिंपैथी उनके पास रहती है। अब और मैं आपको कुछ एग्जांपल दूं, मैंने एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स बनाया बताया था, वो भी इस्टेब्लिशमेंट कुछ इस तरह की बातें, वहाँ की मीडिया भी होती है जो उन देशों में, वो भी इस्टेब्लिशमेंट का ही हिस्सा होती है और उनके मुताबिक वो इस तरह के हेडलाइंस निकालती है। आपने बार बार सुना होगा कि Putin is about to invade Ukraine, Putin is about to invade NATO members Latvia, Estonia, Lithuania, Putin has put a gang of assassin in Ireland to kill people in England. तो इस तरह के आपको न्यूज़ आपको मिलते होंगे। ये जो खबर है वो इस तरह की खबर को फैलाई जाती है ताकि जो दूसरी पार्टी है, जो दूसरे तरफ जो एडवर्सरी है, उसको निगेटिव उसमें दिखाया जाए। इसको प्रोपेगेंडा ही कहते हैं। अब जो सच्चाई है उसमें क्या है, तो सबसे पहले बात जो मैंने कही थी कि यूक्रेन जो है वो नाटो का हिस्सा नहीं बन सकता है, क्योंकि इसकी जो एक, इसका जो एक रीजन है, डोनबास में वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और साथ में क्रीमिया पे रशियन जो है उन, उसको एनेक्स कर लिया है। तो ये जो है ये पहले नेवल चीफ थे, अभी हाल ही में इन्होंने रिजाइन कर दिया है और फिर उन्होंने माफ़ी भी मांग ली है, क्षमा भी मांगी है, क्योंकि उसका कारण क्या है, तो इन्होंने कुछ बातें कही थी जो जो वेस्ट में जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स या एस्टेब्लिशमेंट है उनको पसंद नहीं आई। तो उन्होंने ये कहा था कि जो रूस है वो यूक्रेन का छोटा सा जो ये है उसको नहीं चाह रहा, उसके लिए कोई फ़ायदा वाली बात है नहीं। वो चाह रहा है कि उन्हें रिस्पेक्ट मिले, जो पुतिन है उनको रिस्पेक्ट मिले, रशिया को रिस्पेक्ट मिले, एक एलाई की तरफ, एक इक्वल की तरह उनसे बात की जाए। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि हम जो है रूस को अपने साथ रखें। तो इससे क्या होगा कि जो रूस है वो हमारी मदद कर सकता है चाइना को कंटेन करने के लिए। लेकिन ये बात अच्छी नहीं लगी जो वेस्टर्न इस्टेब्लिशमेंट है, जैसे मैंने पहले बताया कि उनकी लाइन को अगर आप क्रॉस कर दे या आउट ऑफ लाइन बातें करें तो आपको उसका खामियाजा, उसकी पनिशमेंट आपको मिलनी ही मिलनी है। तो ये सच्चाई यही है। इनको रिजाइन करना पड़ा, इनको फिर माफ़ी भी मांगनी पड़ी थी। तो जो इस तरह की बातें यहाँ पे समझ में आती है, आपको मीडिया में देखने को मिलती है कि रूस ही है जो यहाँ पे एग्रेसर है और जो यूक्रेन है वो अपना बचाव कर रहा है, ऐसी बात नहीं है। यूक्रेन के पीछे जो ताकतें हैं वो उनका मकसद कुछ और है, उनके पीछे कुछ और कारण है। जैसे मैंने बताया कि एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है। दूसरा ये भी कारण है कि जो फाइनेंस के जो कुछ बड़े बड़े कंपनीज होते हैं, कॉरपोरेशंस होती हैं, जो बैंकिंग कंपनीज होती है, उनको भी फ़ायदा मिलता है इस तरह के युद्ध से, क्योंकि उनको पता रहता है कि अगले जो गवर्नमेंट की तरफ से उनको आइडिया मिल जाता है कि कहाँ पे इन्वेजन होने वाला है, कहाँ पे टेंशन बढ़ने वाली है, कहाँ पे वॉर होने वाले हैं। तो उसको फिर इंसाइडर ट्रेडिंग कहते हैं। फिर वो अपने उनको आइडिया होने के बाद वो स्टॉक बेचती हैं या ख़रीदती हैं या इस तरह जो करती हैं तो उनको फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि जब ये न्यूज़ बाहर आती है तो स्टॉक एक्सचेंज में सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि वो इसी तरह की न्यूज़ के लिए वो सेंसिटिव रहती है। जैसे पेट्रोल प्राइसेस का जो है वो स्पाइक कर जाती है, उसमें सप्लाई चेन का एक इशू बन जाता है, तो उसके कारण जो पेट्रोल के जो कॉरपोरेशंस हैं उनके स्टॉक्स भी बहुत ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं। तो इस तरह से फ़ायदा होता है। दूसरा जो ब्लैक सी है, यहाँ पे अमेरिका और नाटो जो है वो अपना बेस बनाना चाहता है और रशिया को कंटेन करने के लिए, और इस्तांबुल के रास्ते यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटा सा पैसेज है जो मेडिटेरियन सी से होके डायरेक्ट ब्लैक सी में पहुँच सकता है। तो इसको भी रशिया चाहता था कि नेगेट कर दे, यहाँ पे वो नहीं चाहता था कि अमेरिका अपने नेवी को यहाँ पे लाए। सबसे जो इम्पोर्टेंट अगर किसी भी वॉर में दो देशों के बीच में अगर बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट देखने को अगर मिलता है तो वो सबसे ज़्यादा आपकी अगर नेवल रूट या सी रूट अगर सिक्योर है, सप्लाई वहाँ से सिक्योर है, तो आप वॉर में आपका हमेशा अपर हैंड रहता है। तो यही कारण है कि ये पूरा जो एक सिलसिला है यहाँ पे चल रहा है वो उसके पीछे ये सारी बातें हैं। तो ये मेरी तरफ से कुछ राय मैंने आपके सामने रखी है। ये मीडिया पे शायद देखने को नहीं मिलता है और इसके बारे में ज़्यादा बातें होती नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि मीडिया एक सर्टेन जो एंगल है वो लेती है। क्योंकि यहाँ पे अगर कहें तो भारत में कुछ जो है वो रशिया के फेवर में बात करते हैं, कुछ जो है वो जो अमेरिका उनके फेवर में बात करते हैं। तो यहाँ पे आप भारत का जो है उसका क्या ये है रोल है, तो भारत का बस मैंने मुझे लगता है कि अभी के समय भारत ने जो स्टैंड लिया, भारत की गवर्नमेंट ने जो स्टैंड लिया वो सबसे सही है, क्योंकि ये दोनों की तरफ नहीं भी हैं और है भी हैं। तो इनका रिश्ता, भारत का रिश्ता, हमारा रिश्ता जो है वो अमेरिका से भी सही है और पुतिन से या रशिया से भी सही है। तो हमने कुछ यहाँ पे कुछ किया नहीं है इस मामले में कि एक तरफ को ज़्यादा झुकाव दिखे और दूसरे को नहीं। तो यूएनएससी में यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी जो काउंसिल है उसमें एक वोटिंग हुई थी जिस रशिया के खिलाफ, जिसमें रशिया और चाइना ने अगेंस्ट वोट किया था और इंडिया बाकी और जो देश थे वो एबसेंटी वोट हो गए थे। तो ये जो फ़ायदा हुआ था वो रशिया को ही हुआ था, क्योंकि रशिया की जो एम्बेसी है फिर उन्होंने भारत सरकार को थैंक्स भी कहा था। तो यहाँ पे फिर लेकिन अमेरिका भी है, वो हमसे उतना ज़्यादा, वो चाहता है कि हम उनके साथ रहें, लेकिन जो वो ये भी जानता है कि भारत अपने आप पे भी स्टैंड कर सकता है, हमें किसी का हिस्सा बनने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अमेरिका के साथ अगर आप हिस्सा बनते हैं तो अमेरिका चाहेगा कि भारत की जो ज़मीन है उस पर वो अपना एक बेस बनाए, जो कि हम नहीं चाहते। फॉरेन के कोई भी मिलिट्री बेस हम भारत में नहीं देखना चाहते हैं, इसीलिए हमने ऐसा कोई मिलिट्री अलायंस बनाने की कोशिश नहीं की है वेस्ट के साथ या किसी भी के साथ। हमारी अपनी आर्मी बहुत स्ट्रांग है, हमारी जो इकॉनमी है वो भी अच्छी जा रही है, तो इसीलिए हमने ये बेस बनाने की ज़रूरत नहीं समझी। लेकिन अमेरिका फिर भी, यूरोपियन यूनियन या अमेरिका अभी भी भारत के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है मार्केट के हवाले से, और रूस के साथ हमारा मिलिट्री कोऑपरेशन है, साथ में इसरो के साथ भी हमारा जो स्पेस, रशिया का स्पेस जो है उसके साथ दोनों के बीच में बहुत अच्छी तालमेल है। क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि गगनयान जो है वो जो कैंडिडेट्स हैं, पोटेंशियल जो कैंडिडेट्स हैं वो रशिया में ट्रेनिंग ले रहे हैं और हमारा अभी गगनयान शुरू होने वाला है, जो स्पेस मिशन है वो शुरू होने वाला है। तो इसीलिए हम दोनों से मतलब किसी एक साइड खड़े नहीं हो सकते, हमें दोनों के साथ इक्वली नेगोशिएट करना चाहिए, इक्वली वहाँ से बातें करनी चाहिए। तो ये अच्छा एक पॉलिसी है यहाँ पे भारत सरकार की तरफ से। और यही सारी बातें हैं जो आपको शायद मीडिया में देखने को ना मिले, कोई और इसको बताए ना। आपको ये बात कैसी लगी, ये आप क्या समझते हैं कि इसमें कितनी सच्चाई है, आपको लगता है कि ये कॉन्स्पिरेसी है या फिर ये सच्चाई है? तो आप अपने राय मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और उसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगली बार फिर से मिलेंगे आपसे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद और जय हिंद, नमस्ते।